नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. देश विदेश में बैठे हुए मेरे सभी देशवासियों का स्वागत, अभिनंदन हमारे इस चैनल khel grahoka में। आपने प्राय सुना ही होगा कि यह मांगलिक कार्य चौमासे से पहले कर लेते हैं, फिर चार माह तक कोई मुहूर्त नहीं है। पंडित लोग, ज्योतिषीगण, आपके अपने एरिया के पुजारीगण, आपको इन चार माह में कोई मुहूर्त नहीं है, पंचांग में कोई मुहूर्त नहीं है, विवाह का, गृह प्रवेश का कोई मुहूर्त नहीं है, यह चेतावनी देते हुए आपने सुना ही होगा। क्यों नहीं होते इन चार माह में मुहूर्त? ऐसा क्या होता है इन चार माह में? किसको कहते हैं चौमासा या Chaturmas? क्यों इन चार माह में कथा प्रवचन अधिक होते हैं? आइए इन प्रश्नों का जवाब तलाशते हैं हमारे ग्रंथों में, हमारे पुराणों में। पौराणिक आख्यानों के अनुसार भगवान vishnu आषाढ़ शुक्ल एकादशी अर्थात देवशयनी एकादशी को क्षीर सागर में शयन करने चले जाते हैं और कार्तिक शुक्ला एकादशी अर्थात देव प्रबोधिनी एकादशी के दिन वापस जागृत होते हैं अर्थात चार माह तक शयन करते हैं। दो माह बाद जब करवट बदलते हैं, इसलिए भाद्रपद शुक्ला एकादशी को परिवर्तनी एकादशी भी कह, कहलाती है या परिवर्तनी एकादशी भी कहा जाता है। इसी कालखंड को Chaturmas भी कहा जाता है, जिसमें विशेष कीर्तन, भजन, साधना, उपवास, इंद्रिय निग्रह आदि कार्य किए जाते हैं। इसी कारण हिंदुओं में इन चार माह में विवाह, प्रतिष्ठा, गृह प्रवेश, भवन निर्माण का मुहूर्त आदि शुभ कार्य प्राय नहीं होते हैं। vishnu शयन क्या है? क्या वास्तव में vishnu भगवान इस समय में शयन करते हैं? तब उनके अभाव में अतः जब वो सो रहे हैं तो उनकी जगह पे सृष्टि की व्यवस्था कैसे होती होगी? आदि ऐसे प्रश्न हैं जो इन कथाओं को पढ़ करके आज के तर्क प्रिय मस्तिष्क में अनायास ही आ खड़े होते हैं। तो देव शयन के जो काल है, चार माह का काल है, मांगलिक कार्यों के लिए निषिद्ध है। ज्योतिष शास्त्र भी इस कालखंड में शुभ कार्यों के लिए आज्ञा प्रदान नहीं करता है। नवग्रहों, नक्षत्रों आदि का राजा सूर्य है और सूर्य का आधार ध्रुव है। ध्रुव के आश्रय शिशुमार हैं और शिशुमार के आश्रय भगवान श्री vishnu हैं। vishnu पुराण के अनुसार तथा प्रैक्टिकली भी सूर्य आठ महीनों तक अपनी किरणों से रस स्वरूप जल को ग्रहण करके उसे आषाढ़ आदि चार माह तक पृथ्वी पर अमृत में जल कणों के रूप में अर्थात बारिश के रूप में बरसा देता है। उसी से अन्न की प्राप्ति होती है, अन्न की उत्पत्ति होती है और अन्न से ही संपूर्ण जगत का भरण पोषण होता है।
जो जल बादलों द्वारा बरसाया जाता है वह प्राणियों के जीवन में अमृतमय होता है और औषधियों का पोषण करता है। उस वृष्टि के जल से परम वृद्धि को प्राप्त होकर के समस्त औषधियाँ और फल पकने पर प्रजा वर्ग के साधन हो, होते हैं, अर्थात प्रजा को जो भी समाज है उनको प्राप्त होते हैं। समुद्र का जल जब पृथ्वी पर बरसता है तब नवग्रहों, नक्षत्रों और ब्रह्मांड के नियंता vishnu की दृष्टि मंद पड़ जाती है और यही उनका शयनकाल होता है। इसी समय को चातुर्मास भी कहते हैं, जिसमें ऋषि मुनि, साधक, गृहस्थ आदि एक स्थान पर चार माह रह करके ही साधना करते हैं ताकि अमृतमय प्रभाव अधिक से अधिक मिल सके। और इसी कारण मांगलिक कार्यों और मांगलिक कार्यों विशेषकर विवाह आदि पूर्ण रूप से इस समय काल में निषिद्ध होते हैं, अर्थात नहीं होते हैं। सूर्य के आर्द्रा नक्षत्र में प्रवेश करने के साथ ही इस देवशयन काल का प्राय शुभारंभ होता है और चित्रा नक्षत्र तक विशेष रूप से माना जाता है। वैसे वर्षा प्रभाव का अधिक संभावित समय स्वाति नक्षत्र तक ही होता है। इसी समय के बीच भगवान श्री राम ने लक्ष्मण और सीता के साथ वन यात्रा प्रारंभ की थी। सूर्य की दक्षिणायन प्रवृत्ति भी इसी कालखंड में आती है और कई मांगलिक कार्य उत्तरायण में ही श्रेष्ठ माने जाते हैं। दक्षिणायन में तो देह त्याग भी ठीक नहीं मानी जाती, शुभ नहीं मानी जाती, इसलिए भीष्म पितामह ने अपनी देह त्यागने के लिए, मृत्यु के लिए उत्तरायण की प्रतीक्षा की थी। जहां तक भगवान vishnu का प्रसंग है, यह भी वैज्ञानिक और प्रत्यक्ष है। यत् पिंडे तत् ब्रह्मांड के सिद्धांत के अनुसार vishnu भगवान हमारे और जीव मात्र के शरीर में अनेक प्रकार से विद्यमान है। शरीर में स्थित गुणों में सत्व गुण भगवान vishnu का प्रतिनिधि ही है। शरीर में स्थित सप्त धातुओं में सप्त धातुओं में पित्त को vishnu का प्रतिनिधि माना गया है। देवशयन काल में ही चौमासा रहता है अर्थात चातुर्मास रहता है और प्राकृतिक वायुमंडल के बदल जाने के कारण संभवतया पित्त की गति मंद पड़ जाती है। और इसी को हम यों भी कह सकते हैं कि जन जन की शरीर में समष्टि में विद्यमान vishnu सो जाते हैं। देवशयन के चार माह में vishnu स्वरूप सत्व गुण की मंदता हो जाती है, अर्थात उसमें मंदी आ जाती है, उसमें धीमापन आ जाता है। साथ ही रजोगुण और तमोगुण की वृद्धि होने से इस ऋतु में प्राणियों को भोग विलास में, निंद्रा में, आलस्य में अधिक मात्रा उत्पन्न होने लगती है।
vishnu के शरीरस्थ उपयुक्त प्रतिनिधियों के सो जाने के कारण अर्थात मंद पड़ जाने के कारण अनेक प्रकार के शारीरिक और मानसिक बाधाएं, विकृतियां मानव समाज के सम्मुख उपस्थित होती है, जिनके निराकरण के लिए आयुर्वेद शास्त्र में भी इस ऋतु के लिए विशेष प्रकार के आहार विहार अर्थात आहार व्यवहार की व्यवस्था दी गई है कि आपको इस मौसम में, चौमासे में क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। सत्व गुण की मंदता से उत्पन्न होने वाली दुष्प्रवृत्तियों की रोकथाम के लिए ही चातुर्मास में विविध प्रकार के व्रत, अनुष्ठान, कथा, प्रवचन, यज्ञ आदि का आयोजन होता है, जिसमें सत्व विरहित मन भी उत्पत्गामी न बन सके। इस दृष्टि से vishnu शयन एकादशी हमारे लिए एक चेतावनी बनकर आती है, जो हमें यह संदेश देती है कि हमें तुरंत अपनी ऋतुचर्या, दिनचर्या में उचित परिवर्तन कर लेना चाहिए, अर्थात हमारे शरीर और मन स्वस्थ नहीं रह सकेगा, यह चेतावनी आपको मिल जाती है। मुहूर्त शास्त्र के अनुसार यही चार माह पृथ्वी का रजस्वला काल माना जाता है और रजोदर्शन के समय पुरुष का सानिध्य निंदित माना जाता है और vishnu इसीलिए क्षीर सागर में चले जाते हैं तथा शयन करते हैं। शिलान्यास, व्यवसाय, उद्योग आदि के प्रारंभ में इस काल को निषिद्ध नहीं माना गया है। <coughs> विशेष रूप से विवाह इस समय में नहीं होते। यहाँ तक कि पंचांगों में इन चार माह में विवाह के गृह प्रवेश के मुहूर्त भी नहीं दिए होते हैं। जैन संप्रदाय में चातुर्मास का विशेष महत्व है। अहिंसा परमो धर्म के उच्च आदर्शों पर चलते हुए जैन धर्म के आचार्य, उपाध्याय एवं साधु साध्वियां सभी प्राणियों की जीवन रक्षा का संदेश देते हुए बरसात के चार महीनों में एक ही स्थान पर रह करके धर्मोपदेश देते हैं, जिसे चातुर्मास कहा जाता है। चातुर्मास में आवागमन वर्जित है, क्योंकि इस अवधि में बरसात के कारण असंख्य जीव जंतु, कीड़े मकोड़े पैदा हो जाते हैं और इसी परिस्थिति में कहीं ऐसा न हो जाए कि नन्हे से नन्हे कीड़े मकोड़े पैरों के नीचे अचानक आ जाएं और हिंसा हो जाए। अर्थात प्राणियों की प्राण रक्षा के उद्देश्य से चातुर्मास की स्थापना हमारी संस्कृति का श्रेष्ठतम आदर्श है। भारतीय ऋषियों ने ऋतु परिवर्तन जनित इस सूक्ष्म प्रभाव को अनुभव करके हमारे सामने बहुत ही सुंदर वर्णन प्रस्तुत किया है।
यह चातुर्मास या चौमासा क्या है, यह बताने का उद्देश्य यही है कि आप ये जान पाएं कि हमारे पौराणिक ग्रंथों में हमारे जो भी महत्वपूर्ण व्रत पर्व त्योहार हैं उनके पीछे बहुत गूढ़ रहस्य है। उनकी पालन करने से जहां हमारा जीवन शुभ काल में व्यतीत होगा, हमारा जीवन सही रहेगा, हम स्वस्थ रहेंगे, हम प्रसन्न रहेंगे और हम बीमारियों से दूर रहेंगे। यही सब कुछ उद्देश्य है हमारे ग्रंथों का, हमारे पुराणों का, इन व्रत पर्व का। चाहे वो एकादशी की बात करें, चाहे और कोई व्रत करें, कीर्तन करें, यज्ञ करें, हर किसी के पीछे एक ही कामना है, सर्वे भवन्तु सुखिनः। तो आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा, अपने सुझाव हमें देना न भूलें, क्योंकि आपके सुझावों से ही हमें अच्छा प्रोग्राम करने की, आपके विषय में अधिक से अधिक जानने की प्रेरणा मिलती है, ताकि जो आप जानना चाहते हैं उन्हीं को हम प्रोग्राम में रूपरेखा बना करके आपके सामने, आपके सम्मुख प्रस्तुत कर पाएँ, ताकि आपकी जिज्ञासा शांत हो सके, आपका जीवन और अच्छा हो सके। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपना ख्याल और अपने बच्चों का ख्याल रखिए। और हाँ, इस बारिश के समय में, इस ऋतुकाल में जितना हो सके उतने अधिक से अधिक पौधे लगाएं, ताकि हमारी यह धरती हरी भरी हो सके। आपका ये प्रयास आगे आने वाली पीढ़ियों को भी ऑक्सीजन के रूप में, अर्थात जो आप छोड़ करके जाने वाले हैं संपत्ति, उससे ज़्यादा कहीं अधिक ऑक्सीजन की आवश्यकता है, वह उनको मिल पाएगी। नमस्कार।